आजके इस वीडियो में हमें भारतिय विगैनिक डोक्तर पंचनन महास्वरी के बारे में समझेंगे जिनका सोर्ट में नाम डॉक्टर पी महाईस्वरी पी का मतलब है पंचनन महाईस्वरी महाईस्वरी नाम से आपको इसा लगता है कि यह लेडीज है लेकिन इसा नहीं है यह जेंड्स हैं पुरूस है और अबने रास्थान के ही निवासी हैं मुख्य रूप से ज्यापूर के रहने वाले हैं तो इनका जनम 1904 में हुआ और मर्ति 1906 में हुई ठीक है तो चलिए हम पी महाईस्वरी यानिकी पंचनन महाईस्वरी के जीवन परीचे और इनकी उपलब्द्यों के बारे में समझते हैं डॉक्टरन पंचनन महाईस्वरी भारती वरस्पती विग्यानिक थे वरस्पती का उनलब है पेड़ पोदों के बारे में अध्यन करना पेड़ पोदों के बारे में चान बीन या खोज बीन करना ठीक है तो इसलिए ये वरस्पती विग्यानिक अलाते हैं पहला है कि उसने बनता है कि पंचननन महाईस्वरी या पी महाईस्वरी जो है वो किस शेतर के विग्यानिक थे तो वो वरस्पति विग्यानिक थे इनका जनम 9 नौवंबर 1904 को जयपूर में हुआ था रहन की अपने रास्थान के जयपूर के रहने वाले हैं डोक्टर महाईस्वरी ने इलहाबाद विश्व विदाले से शिक्षा प्राथ की इलहाबाद जो की उतर परदेश में है वहाँ जो यूनिवर्शिटी है विश्व विदाले है वहाँ से शिक्षा प्राथ की और आगरा कोलेज से अध्यापन कारिये आरम किया आगरा भी अप तो उनका भी अधियक्स विभाग का अधियक्स हो कर आगे तो इनको दिल्ली जो विसो विभाग का अध्यक्स वनस्पती विभाग यान की वनस्पती विभाग देरित होते हैं कोलोजों के अंदर डिपार्टमेंट होते हैं जैसे रसायन विज्ञान विभाग ठीक है और जन्तु विज्ञान भोतिक सास्तर तो यह वनस्पती विज्ञान के अधेक्स मरेति दिली के अंदर तस्वीर में आप देख रहे हैं पंचानन महायस्परी डॉक्टर महायस्परी ने पादप भृण विज्ञान लिए कि पेड़ पोदे और भृण का मतलब है कि पेड़ पोदे किस परकार से फूल से फल बनाते हैं रफल में बीज बनता है और बीज के अंदर जो होता है वह भृण कहलाता ह चीक है इस परकार से जीवजन्तों के अंदर भी माता के सरीर के अंदर जो सिसू होता है तो उसे पन भुरुन कहते हैं तो उसी परकार से पेड़ पोदे भी जो अपने बीजों से ने पोदे बनाते हैं तो उन बीज के अंदर क्या होता है भुरुन होता है तो इन्होंने और पादब किरिया विज्ञान के साहमिस्टन से नई साखा का विकास किया था इसे फूलों के विबिन भागों, तो पूस्ट के मुख्रुप से चार भागों होते हैं, सबसे बार जो हरे रंग के होते हैं, बाय दलपुंस, प्रंगिन पंखुडिया दलपुंस, और पूंकेस से तोड़ करके, उसके बाद में प्रियोकसालग के अंदर ही फूल को पोष्ण दिया, और जिसमें उन्होंने ये पाया गया, कि किस परकार से उनमें फूलों के अंदर निश्यजन के किरिया होती है, और उससे फल, बीज और भृण का विकास होता है, तो ये सारे काम इन्ह से बहुत सारे स्टूडेंट्स से सोध कारिये करते थे, सोध कारिये का उनलब है, रिसर्फ करना, किसी के उपर खोजबीन करना, ठीक है, तो वो भारत के तो थे ही थे चातर, प्रंतु उसके अलावा अमेरिका के स्टूडेंट्स भी इनके पास पढ़ने के लिए आते थे, इनके मारख दरसरों में लगबग 60-70 होने डारेक्टर की उपाधी प्रात की, डॉक्ट्रेट के या अनुक्तर ना मक के पहले जो डोक्टर लगता है नोक्टर पंचानन भाएश्वरी, तो डॉक्टर कामलग यह नहीं है कि यह कोई बिमार जब होते हैं, तो डॉक्टर के पास आते हैं गोली दूवाय आपन लेते हैं तो वो डोक्टर नहीं है ये मभी ब्याम से या सर्जरी वाले आखना कान गले के डोक्टर कःक्षय एक विशेस कारी जो किसी एक फिल्ड में किया है, किसी एक छतर में किया है, तो इन्होंने वरस्पती विज्ञान के अंदर, भृण विज्ञान के ओपर विशेस कारी किया है, तो इन्होंने डोक्टरेट की उपादी धारन किया है, तो उनके नाम के पहले डोक्टर लगता है चीक है तो ये खुद भी डॉक्टरेट थे और इन्हों ने भी अपने नीचे 60 छात्रों को लगबग डॉक्टरेट की उपादी यानि की सोधकारी करवाया यानि की जब कभी भी किसी दूसरे देश के अंदर कोई विशेस समयलन होता था विगयानिकों का तो उसमें भारत की तरफ से डॉक्टर पंचानन महायस्वरी ही जाते थे वो परतिनिज़त्वा करते थे टीशू कल्चर प्रियोग साला देखो टीशू कल्चर क्या होता है टीशू मने होता है उत्तक और कल्चर मने होता है समर्दन यानि की पेड़ पोद्य का कोई भाग अपन तोड ले जैसे उसकी जड़ तना पत्ती और उसको प्रियोग साला के अंदर अपन डवलप करें वि प्रक्षनली काज की बनी वहीं इस प्रकार से टेस्ट्यूब होती है इंदर क्या होता है कि विशेश पोसक माध्यम डाल दिया दाता है और पोदे के जो अक्स उन्हें अपना फेलो बनाकर स्मानित किया गया था 18 मई गुनिर 166 को दिल्ली में डॉक्टर महाईस्वरी का निद्धन हो गया है यानिकी इनकी मर्ति हो गी तो इस फरकार से हमने डॉक्टर पंचानन महाईस्वरी के जिवन परीचे और उनकी उपलब्दियों के बारे में जनकारी प्राप्त की धन्यवाद है